यू आ वाचिंग चैनल वाई अ साउथ एशन कनेडियन चैनल है दिस प्रियांक चुप्रा यू आ वाचिंग चैनल वाई गुर्टेस नू वदीक मुखी ग्रंथी सहब ग्यानी जगतार सिंग ने गुरु बक्षी सुरुपाओ ते पतासियां दा परशाद दता इसे दुरान ओशिरियकाल तक सहब विखेवी नतमस्तक हों ली गए परिकर्मा कारदया सकतर जर्नल एंटोनियो गुर्टेस नू शिरोमनी कमेटी दे मुख सकतर डाक्टर रूप सिंग ते मेंबर वीबी किरंजीत को और ने साचखन शिरी हर मंदर सहर ते एथे स्थित पावन अस्थान ना दे इतिहास तो जानू करवाया और ना एंटोनियो गुर्टेस नू शिरियकाल तक साहिब ते 1984 विच उस समेदी सरकार वल्लो किते गए फोची हमले बारे वी जान कर दिती इस उपरान गुर्टेस ने सूशन के अंदर विखे अपने संखेब संबोधन वीच केहा कि मैंनू खुशी है कि मैंनू शिरी दर्बार सहेब नतमस्तक होनदा मोका मिलिया है मैं सिख कोम नू सतकार पेट करदा हां जो की सारे विशव पार विच वसे होई ने आज दा ए अदबुत नजारा ना पुलनियो गया अते जो सतकार ते प्यार मेंनू एथे मिलियाए मैं उस दा दिलों तानवाद करदा हां सुचना केंदर विच परदान गोविन सिंह लोंगोवाल डॉक्तर रूप सिंह ने ओनानू शिरिदर बार सहब दा मोडल अते किताब मांदा सेट दे के सनमानित किता I want to express my deep respect for the religion of the Sikh people and this wonderful golden temple in which the spirit of peace, of tolerance, of ecumenism is present, I prayed here as a Catholic, but all people from all religions in the world can pray in this holy place. There are unfortunately not many temples in the world where this is possible and this is something that makes me feel very happy to be here and very proud to be invited and at the same time it increases my admiration for the Sikh communities everywhere, the Sikh community in India, but the Sikh community in my part of the world, in Europe, in North America, everywhere where Sikhs are contributing to the development of our world. So I want to express to my hosts my deep gratitude and wish you all the best to the wonderful practice that the golden temple represents, receiving everybody, sharing with everybody the food, but more than the food, sharing this wonderful spirit of peace, of harmony, of understanding that we badly need in today's world. Thank you very much. पाई लोंगोवाल ने एंटोनियों गुटेस नो एक मुमरेंडम सोप के सिक मसले उठाये ते पाकिस्तान सित्करतारपूर सहब दे खुले लांगे दा मसला विशेश तोड़ते उठाया, और ना किया कि जे करे लांगा खुलदा है ता पारत पाकिस्तान दोवां देश्या मामला वी ओना कोल उठाया, इश्रोमनी कमेटी परदान ने केहा कि जून 1984 विच पार्ती फोजवलों साचखन शिरीहरमंदर सहब ते शिरीयकाल तक सहब ते हमला कार के पारी नुकसान पहुंचाया गया सी, इस तो इलावा नमबर 1984 विच दिल्ली ते कानपूर समेथ अनेक थामा ते सिख नसल कुशी किती गई, औना सिख नसल कुशी दे जिम्मेवारा नु सक्त सजामा देनली सोयुकत राश्टर नु दखल देनली केहाई, पाईलोंगवाल ने सिखान तार्मिक चिन्ना करपान कडा ते दस्तार बारे अन्टोनिय गुटेस नु केहा कि आज मुश्किलन दा सामना करना पहनदाया ते वाकवाक देशया अंदर सिखा ते हो रहे हमले वी चिन्ता जानक ने, जिन्ना दे हाल ले यतन कीते जान, उनना कहा कि ये सारे मसले बेहत एहम फोन करके तियान मंगदेने ते ओ चौन देने कि ये सारे मसले से युगत राश्टर असेंबली के होन वालियां कन्वेंशना विच उठाए जान तां जो इनना दाप सरली करन हो सके इनना सारे मामलें दे विचार सबंदी एंटोनियों गुटेस ने श्रोमनी कमेटी दे परदानू परोसा वीद वाया इस मोके श्रोमनी कमेटी दे जर्नल सकतर गुर्बचन सिंग कर्मुवाला, मेंबर बीबी किरंजीत कौर, केंदरी मंतरी हरदीप सिंग पुरी अते पंजाब दे खजाना मंतरी मानप्री सिंग बादल वी मुझूद सन वास दे दिन किती गी दिल्ली कानपूर वीच जडी नसल कुस होई है, बहुत सारे सिख जड़े हजारां सिख उथे मारे गए ने, उनना बास दे आसी उननों बेंटी किती है, कि वो जुए नों दे दाखल देके, साथे जड़े वी जुम्मे बार रखती ने, जिनना ने सा साथे एड़ा कतल ने हम होया, और उनना जुम्मे बारानों सक्तों सजा दिती जावे, तिके ए मबलन मुत्त है, दूसरा सिख पशान दी समस्या है, बारले देशां दे विचे कई बारां सिख पशान दी समस्या जड़े उखडी हो जड़े है, उनना बारे भी इस उनना गल जावे, ए मसले ने इस तरह करतारपुर लंगा जिड़ा श्रीकरतारपुर नानक देव साथे पंसव साला प्रकाश गुरपुर्वा आ रहे है, उनने सारी सिख कौमनिया पावना मने, हर एक सिख चाउंद है के श्रीकरतारपुर साभ जिते सद्गुरु महराज ने आखरी जावे, जावे, तो इस तरह नसली हमलें जिमे सिख दे बाहर हो रहे ने, और नसली टिपनियां हो रहे हैं ने, वो दा भी जो नो जिड़ा साथे ने नाकल करके वो दा इस तरह ने हमले होना चाहिए.